हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो नर्सिंग स्टडी आज की वीडियो में हम बात करेंगे थाइरोड फंक्शन टेस्ट के बारे में तो इसे हम TFT भी बोलते हैं ठीक है जब भी आप क्लिनिकल ड्यूटी के लिए जाएंगे जब आप पेशिंट की फाइल अप देखेंगे तो इसमे से एक है थाइरोड फंक्शन टेस्ट तो इसमें क्या है थाइरोड टेस्ट किया जाता है ठीक है इसमें क्या क्या टेस्ट किया जाते है वो सभी हम इसमें डिसकस करेंगे और क्यों क्या जाता है डेफिनेशन क्या है और इसकी नॉर्मल रेंज क्या रहती है ठीक है और फर् बात करते हम गवर्मन्स के बारे में फर्स्ट है इसमें ट्राइडो थाइरोनीन जिसे टी-3 भी बोलते हैं और इसकी डेफिनिशन के है अगर परसन की बॉड़ी में या पेशन की बॉड़ी में टी-3 जादा मातर में प्रड्यूस होता है तो उसे जो कंडिशन होती है ग्रेव डिजीज जो है वो पेशन को हो जाती है जो हंड़ी ग्रेव डिजीज बोलते है और जो जोंड़ी बने हरी डिजीजा होता betpes इसके 75-200 NGDL, उसके बाद आता है थैरोक्सिन, यानि कि T4, a high level of T4 indicate an overacting thyroid, यानि कि अगर high level हो जाती है T4 की उसमें क्या होगा, overacting of thyroid, यानि कि थैरोड की जो production हो जादा हो जाती है, यह भी एक hyperthyroidism ही इसको हम बोलते हैं, symptoms include, यानि कि क्या-क्या symptoms दिखाई देंगे, अगर T4 जादा produce होता है, तो anxiety, unplanned, weight, loss, ठीक है, और tremors, या फिर diarrhea की problem जो वो patient को होने लग जाती है, और इसके normal range रहती है 4.5 to 11.5 UGDL, उसके बाद आता है, थार्ड इसमें, thyroid stimulating hormone जैसे TCH भी बोलते है, is a pitutory hormone that stimulate the thyroid gland to produce T4 and T3, ये क्या है, ये एक pitutory hormone होता है, जो stimulate करता है, ठीक है, यानि कि जो thyroid gland में T3 and T4 बनाता है, ठीक है, और which stimulate the metabolism of almost every tissue in the body, जिसका क्या क्या होता है, जो हर एक body में metabolism को stimulate करता है, ठीक है, एक pitutory hormone है, जो कि thyroid gland में T3 और T4 को produce करता है और जिसका क्या काम को होता है metabolism को stimulate करना हर एक body part में या फिर हर tissue में और इसकी normal range जो है वो होती है 0.3 to 5.0 u ml तो ये था thyroid function test तो I hope ये वीडियो एक के लिए helpful होगा Thank you for watching